आर्गेनिक कैसे हो सारे के सारे। अगर दोस्तों आपके भी बालों की ग्रोथ एकदम रुक से गई है, बाल बहुत ज़्यादा पतले हो गए हैं, बालों का झड़ना बंद होने का नाम ही नहीं ले रहा है, तो आप इस रेमेडी को बस एक बार ट्राई करके देखिएगा। ये रेमेडी एक है लेकिन इसके फ़ायदे अनेक है। बहुत ही इजी और बहुत ही यूज़फुल रेमेडी है जिसके वजह से आपके बालों की ग्रोथ इतनी तेज़ हो जाएगी कि आप सोच भी नहीं सकते। दो मुहा बाल, पतले बाल, बालों का बहुत ज़्यादा झड़ना, गंदे बाल, खराब बाल, ये सब कुछ एकदम से हट जाएंगे। और ये जो हेयर मास्क मैं आपको बता रहा हूँ, इसे बनाना इतना इजी है कि कोई भी बना सकता है। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब मत कीजिए, लेकिन इस वीडियो को पूरा देखिए और इसका भरपूर लाभ उठाइए और अपने बालों के समस्याओं से हमेशा के लिए छुटकारा पाइए, मुक्ति पाइए। अब इसे बनाने के लिए आपको एक पतीले की ज़रूरत पड़ेगी। और देखो दोस्तों, हमारे जीवन में भी ऐसा ही होता है कि जब हम किसी चीज़ को सही तरीके से करते हैं तो वो चीज़ सफल ज़रूर होती है। तो आपको याद रखना है कि मैं आपको सही तरीके से मात्र दो इंग्रेडिएंट की मदद से आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपके बालों की सारी समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी और कैसे इस पैक को आपको लगाना है। हम यहाँ पर पानी ले ले रहे हैं, आप अपने हिसाब से पानी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर थोड़ा कम पानी लिया है, आप ज़्यादा भी ले सकते हो। अब इसके अंदर हमें और एक इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करना है। वो क्या है वो आप सभी लोग जानते हैं कि हम इसके अंदर चाय पत्ती का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन प्रोसेस देखिए कि पहले हमने पानी को ठीक से उबलने दिया, गर्म होने दिया, उसके बाद में हम उसके अंदर चाय पत्ती डाल रहे हैं। चाय पत्ती के हमारे बालों को बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। चाय सुबह हम सभी पीते हैं। कई लोगों को आदत होती है सुबह के वक्त में चाय पिए बिना वो अपने दिन की शुरुआत तो किसी भी हाल में नहीं करते हैं। तो अगर आपको भी ये आदत है तो मुझे भी ये आदत है। मैं आप सभी लोगों से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप इस चाय पत्ती का फ़ायदा अपने बालों के लिए भी लो। अब आप देख सकते हो कि पहले हमने पानी को थोड़ी धीमे आंच पे उबलने दिया था, उसके बाद में हमने इसके अंदर चाय पत्ती डाल दी। हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट है एलोवेरा। आप ये देखोगे कि ये जो एलोवेरा है इसके अंदर से बिल्कुल हीरे की तरह हम एलोवेरा को निकालेंगे। आपको ऐसे लगेगा कि हमने मेल्ट हुआ हुआ हीरा निकाला है। अब आप में से कई लोग सोचेंगे कि सर ऐसा कैसे होगा, तो याद रखना है कई लोग एलोवेरा का इस्तेमाल करने के लिए आपको बोलते हैं, राइट, लेकिन एलोवेरा को सही से इस्तेमाल कैसे करना है, ये जो एलोवेरा है इसे मैंने तोड़कर मैं लेके आया था और इसे मैंने फ्रीज़र में पाँच से छः घंटे के लिए रख दिया था।
अब पाँच से छः घंटे जब मैंने उसे फ्रीजर में रखा तो उसके बाद में इसके अंदर का जो गर्ग है वो कितने बेहतरीन तरीके से बाहर निकलता है और कितने आसानी से बाहर निकलता है, ये आप खुद भी देख पाओगे। एलोवेरा के हमारे बालों को बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। वो हमारे बालों को पोषण देने में तो हमारी हेल्प करता ही है, लेकिन कई लोगों के बालों में बहुत ज़्यादा रूसी हो जाती है जो दिखने के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखता। रूसी के कारण आपके बालों में जो रूसी होती है उसके कारण आपके चेहरे पर पिंपल्स हो जाते हैं, चेहरा बहुत गंदा लगने लगता है, बाल बहुत रूखे सूखे लगने लगते हैं, तो कोई भी हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं करना चाहता। तो इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि एलोवेरा जेल एक ऐसा इंग्रेडिएंट है, जब हम इसे सही से इस्तेमाल करेंगे तो ये हमारे बालों की सारी समस्याओं को छूमंतर कर सकता है। तो आपको क्या करना है, घर के आसपास यार सबके ही होता है, पैसे भी खर्च नहीं करने हैं, एलोवेरा को लेकर आना है और उसे इसी तरीके से चाकू की मदद से अच्छे तरीके से आपको उसका जो गर्ग है उसे निकाल लेना है। याद रखना है अपने हाथ की ज़्यादा चिंता करना, चाकू से जब आप इसकी ऊपर की लेयर निकालोगे तो हाथ को चाकू नहीं लगना चाहिए। अब यहाँ पर आप देखिए कि बिल्कुल डायमंड की तरह यहाँ पर इसमें का गर्ग निकल कर आ रहा है। इतना बेहतरीन गर्ग इसलिए आ रहा है क्योंकि ये गर्ग हमने रखा था फ्रीज़र में और उसके वजह से ये अच्छे तरीके से पक गया है। ये आपके बालों में जैसे ही जाएगा तो ये आपके बालों के सारे समस्या को छूमंतर कर देगा। लेकिन जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि घर में पंच पकवान होने से कोई फ़ायदा नहीं होता, उन पकवानों को आपको बनाना आना चाहिए, उन चीज़ों को आपको ठीक से खाना आना चाहिए, तभी तो आपको रिजल्ट मिलेंगे, तभी तो मज़ा आएगा। यही बात है दोस्तों, आपकी जो बाल है वो जुल्फ़े बन जाएगी, आपके जो बाल है ये बहुत ज़्यादा स्मूथ, शाइनी और सिल्की बन जाएगी अगर आप सही से इसका इस्तेमाल करते हो तो। एकदम गॉड प्रॉमिस कह के बता रहा हूँ कि ये इंग्रेडिएंट्स इतने बेहतरीन काम करते हैं अगर सही से इस्तेमाल किया जाए तो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने पूरी तरीके से एक ही एलोवेरा का जो गर्ग है उसे ले लिया है। अब इसे जब हम अपने स्कैल्प में लगाते हैं तो दोस्तों इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारे स्कैल्प में जो बैक्टीरिया होता है उसे मार गिराता है, जिसके वजह से क्या होता है कि स्कैल्प में की रूसी निकल जाती है, स्कैल्प में जो रूखापन है वो निकल जाता है और इसी के कारण जो नए बाल है वो एकदम तेज़ी से आना शुरू हो जाते हैं। अब आपने ये देखा था कि इतने समय तक हमने क्या किया, पाँच से छः मिनट हमने क्या किया कि पत्ती को अच्छे तरीके से गर्म होने दिया है। अब जो पत्ती की प्रॉपर्टीज़ है वो पानी में आ चुकी है, तो हम क्या करेंगे कि इस पानी को अच्छे तरीके से छान कर लेंगे। इस पानी को छान कर लेने के बाद में हम इसके अंदर एलोवेरा का जो गर्ग है उसे मिला देंगे। उसे मिलाने के बाद में इसे लगाना कैसे है ये मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहली चीज़ आप ये जान लीजिए कि चाय पत्ती आप अपने छोटे बच्चों पर भी इस्तेमाल कर सकते हो। नहाते वक्त अगर आप उनके स्कैल्प में इसकी मसाज करते हो तो उन्हें कभी रूसी नहीं होगी उनके बालों में, उनके बाल बहुत तरोताज़ा रहेंगे, जिसके वजह से उनका फेस भी कभी ख़राब नहीं होगा। फेस पर भी पिंपल्स या फिर कोई रिंकल्स जैसी समस्या उनको नहीं होगी। ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़रूरी होता है। ये सिंपल सी चीज़ हेयर केयर में आपके बहुत सारे पैसे भी बचाने वाली है। अब आप ये देख सकते हो कि यहाँ पर हमने पूरा का पूरा पानी निकाल लिया है और ये पानी जो है आपको एज ए हेयर मास्क अपने बालों में इस्तेमाल करना है। आपको इसे दो से तीन बार इस्तेमाल करना ही होगा, तभी आप ये देख पाओगे कि आपको बेहतर रिजल्ट मिल रहे हैं। अब ये जो चाय पत्ती का पानी है ये तो हमें मिल गया है। आप देख सकते हो कि ये अच्छे तरीके से पका हुआ है और अच्छे तरीके से गर्म भी किया हुआ है। अब इसमें हमें क्या मिलाना है, वही एलोवेरा का गर्ग मिलाना है जिसे हमने फ्रीज़र में रखा था। बार-बार आपको इसलिए याद दिला रहा हूँ क्योंकि आप में से कई लोग मैं जानता हूँ कि मेरे रेमेडीज़ को ट्राई करने वाले हैं, इसलिए आपको क्या करना है कि ये जो गर्ग हमने लिया था उसे अच्छे तरीके से इसके अंदर डाल लेना है। ज़्यादा से ज़्यादा डालोगे तो आपको काफ़ी अच्छे बेनिफिट देखने के लिए मिलेंगे और काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने के लिए मिलेंगे। आप ये देख पाओगे कि आप इसे अच्छे तरीके से मिक्स भी कर पाओगे। मिक्स करने के बाद में आप देखोगे कि इसका कलर अच्छे तरीके से चेंज हो जाएगा और इसे आपको हफ्ते में दो से तीन बार करना है अपने बालों में, तो आपके बाल एकदम से स्मूथ, सिल्की और शाइनी तो होंगे ही, लेकिन साथ ही साथ अगर आपके बालों की ग्रोथ रुक गई है, बाल दो मुहा हो गए हैं, बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, तो आपके बाल एकदम से बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे। आपके बाल इतने तेज़ी से बढ़ने लगेंगे कि आप खुद यकीन नहीं मानोगे। आपको ऐसा लगने लगेगा कि यार आज तक मुझे इतने अच्छे रिजल्ट किसी भी रेमेडीज़ के नहीं मिले हैं। तो इस चीज़ को आपको ज़रूर एक बार करना है। और एक और ज़रूरी बात कि अपने इंटेंशंस को अच्छा रखना है, अपने मन को साफ़ रखना है। जब हम ऐसी चीज़ें करते हैं और अपना मन अच्छा होता है, दूसरों के प्रति हमारा मन अच्छा होता है, तो अपने भी काम ऊपर वाला बना ही देता है। अगर हम मन में ईर्ष्या रखेंगे, ऐसा सोचेंगे कि ये तो नहीं होने वाला, ये तो मैं ऐसे ही करने वाला हूँ, तो फिर काम नहीं बनेगा। मन साझा रखिए और काम बिल्कुल आपका तरोताज़ा होगा, बाल आपके घने और बहुत ज़्यादा लंबे भी होंगे।